हेलो फ्रेंड्स तो आज बनाते हैं बहुत ही इजी और डिलीशियस मॉम के लिए केक। इस मदर्स डे आप अपनी मम्मा के लिए ये केक बनाइए, उनको बहुत ही पसंद आएगा। इसके लिए मैंने डाइजेस्टिव बिस्किट ले लिए हैं, उसको ग्राइंड कर लिया है, उसी के साथ मैंने बटर डाल दिया है। अब हम एक बोल ले लेंगे और इस बिस्किट के मिक्सचर को इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। हम लोगों को इसकी एकदम पतली लेयर ही बनानी है और स्पून की बैक साइड से इसको लेवल कर देंगे इवनली। अच्छा यहाँ पर आप कोई भी बिस्किट यूज़ कर सकते हैं, बट ध्यान रखिएगा वो मीठा होना चाहिए। अब मैंने व्हिप क्रीम पूरे में स्प्रेड कर दी है। क्रीम को हम कोन में भरकर ही इवनली स्प्रेड करेंगे और अगर आपके पास ये कोन ना हो तो आप ये स्पून की हेल्प से भी कर सकते हैं। अब हम ये सेम स्टेप रिपीट करेंगे। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा। अब हम इसमें फिर से एक क्रीम की लेयर लगा देंगे और इसको भी हम इवनली स्प्रेड कर देंगे। और आप लोग कमेंट में बताना मत भूलिएगा कि आप इस मदर्स डे अपनी मम्मा को क्या गिफ्ट कर रहे हो। और यहाँ पर ना मैंने क्रीम का यूज़ किया है और अगर आपके पास क्रीम ना हो तो आप वेनिला आइसक्रीम भी लगा सकते हो, उससे टेस्ट और लुक दोनों ही बहुत अच्छा आएगा। अब हम अपने केक को चॉकलेट सॉस से कवर कर देंगे। मैंने यहाँ पर रेडीमेड चॉकलेट सॉस यूज़ किया है, आप चाहें तो होममेड चॉकलेट सॉस भी यूज़ कर सकते हो। अब हम स्पून की मदद से इसको इवनली कवर कर देंगे। अब मैंने स्टार नोजल ली है और उससे छोटी-छोटी डिज़ाइन बना दी है। सच्ची में ये केक जितना देखने में सुंदर लग रहा है ना, उतना ही टेस्टी है। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपको परफेक्ट व्हिप क्रीम की रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं इसकी वीडियो ज़रूर एक अपलोड करूंगी। अब मैंने एक पाइपिंग बैग में क्रीम भर ली है और उसका थोड़ा सा टिप काट दिया है और इसी की हेल्प से एकदम आसानी से हम लोग मॉम लिख देंगे। आपको आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, अपने फीडबैक ज़रूर मेरे साथ शेयर करिएगा और इस वीडियो को लाइक करिएगा, मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए बाय।